हेई गाईस आज इस वीडियो में हम लोग बात करेंगे व्वा दोवकेट तो तो आपको अमप्यार को राउंड दव्वेड बोलना है अगर आप व्वेड के लेप साइट से बोलना है तो अमप्यार को जाके आपको ओवर्वेड दुट बोलना है ऐसे ही एक्जर्ट ऑ्पोजीट है लेफ्ट हैंडर के अब बात करेंगे आपको मैच्स के स्टार्टिंग टाइम प्रक्लिंग करना है कि रॉंड ढोलिंग करना है मैच के स्टार्टिंग टाइम पे आप ओबर दूइके ज्यादा प्रिफरेवेल होता है क्योंकि उस टाइम आप विकेड लेने के बारे में सोचते हो बट आपको रन रोकने के बारे में इतना ज्यादा नहीं सोचना है तब आपको विकेड लेने के बारे में सोचना है एज बोलर बट जब मैचेस के एन टाइम पे आते हैं आप विकेट के बारे में ज़्यादा ना सोचके रन रोपने के बारे में ज़्यादा सोचना तो इस टाइम आपको राउंड दा बोलिंग डालना है राउंड विकेट बोलिंग डालने से क्या फायदा होगा ये राइट हैंडेट के लिए बता रहा हूँ जो भी बैट्समेन होता है बॉल देखके लाइन पे हिट कर देते हैं अगर आप राउंड दालते हो थोड़ा एंगेल बनाके राउंड विकेट से डालोगे तो बॉल भी एंगेल पे निकलेगा तो बॉल जब एंगेल पे निकलेगा लाइन नहीं भोल्ड करेगा बैट्समेन के आउट होने के जाधा चांसे होते हैं और एक चीज़ यादर अगर आप राउंड दाल रहे हो तो थोड़ा एंगेल वाला के बॉल भी डालने का ट्राई करना बॉल अगर ऐसे करके डालते हो तो थोड़ा ऐसे करके डालने का ट्राई करना यह एंगेल गोल्ड कर लेता है बॉल तो वही चीज आप फाइदा भी उठा सकते हो आपको बताता हूँ राउंड विकेट अगर बॉल करते हो तो आपको कैसे करना है तो इधर आप देख सकते हो मैं राउंड विकेट बोलिंग कर रहा हूँ और राउंड दर से थोड़ा एं कर दो, बॉल ख़िए ऑमाया धिए एंग आप रहा हूँ लगा है यह खा पाला है यह विके विकेट बता है विकेट लिए से खरती हूँ और प्लाज जब राउंगे कर विकेट आपको आपको कैसे ड़ मैं तो आपको आपको